Use of one, ones, one's, oneself, someone, anyone, no one, इन सभी शब्दों में one लगा हुआ है और one का प्रयोग काफी आसान है। इस वीडियो में कंप्लीट use of one सीखेंगे। तो पहले समझते हैं one का क्या मतलब है। One का मतलब है हर, या फिर बोल सकते हैं सब कोई। अब ये one क्या है? ये one है pronoun. ये one का प्रयोग किया जाता है एक pronoun के रूप में और ये सेंटेंस में काम करेगा एक सब्जेक्ट के रूप में। अब ये सेंटेंस में प्रयोग कैसे करना है और इससे प्रयोग कब करना है वो देखते हैं। अब ये pronoun है तो इसका मतलब है सब कोई या हर, मतलब ये कौन से pronoun के अंदर आएगा? ये आएगा indefinite pronoun के अंदर, जिसमें कि कुछ संभव नहीं है, आप कुछ नहीं जानते उसके बारे में एग्जैक्ट कितना है। लेकिन सबकी बात करते हैं, जैसे सबको गरीबों की मदद करनी चाहिए। अब सबको किसको करनी चाहिए नहीं पता, तो वहां पर बोलेंगे one should help the poor. तो यहाँ पर सबको के लिए one प्रयोग हुआ है और ये सेंटेंस में pronoun है, इसलिए सेंटेंस में सब्जेक्ट का काम कर रहा है और इसका मतलब है one और ये pronoun है और ये indefinite pronoun है। सबको माता पिता की इज्जत करनी चाहिए, One should respect parents. तो यहाँ पर one है, यहाँ पर सब्जेक्ट और इसका मीनिंग है सबको और ये सेंटेंस में pronoun है। अब इसका प्रयोग हम कब करें? जब चीजें इंडेफिनिट हो तब। अब आप सोचेंगे कि सबको ही के लिए हमारे पास एवरी वन भी तो है, एवरी वन का मैं प्रयोग कर सकता हूँ। इसका तो प्रयोग आप कर ही सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ आप सिर्फ one का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद one से रिलेटेड जितने भी डाउट हैं सब समाप्त हो जाएंगे। इसे सब कोई चावल खाता है तो one eats rice. अब ये one pronoun है, तो ये सेंटेंस में काम करेगा सिंगुलर के रूप में, और जब सिंगुलर रहेगा तो वह भी सिंगुलर आएगा। तो एक एक करके इसका प्रयोग सीखने वाले हैं। अब है one और one का मतलब है वो। अब देखिए मीनिंग धीरे धीरे इसका चेंज हो रहा है, कभी हर, कभी सब कोई, तो कभी वो। ऐसे बोलते हैं राहुल वो है जिसने मेरा बहुत मदद किया था। तो सेंटेंस बनाते हैं Rahul is the one who helped me a lot. यहाँ पर राहुल वो है, इस वो के लिए प्रयोग करते हैं one. वह वो है जिसके बारे में मैं बात करता हूँ। She is the one, वह वो है जिसके बारे में that I always talk about, ऐसे हम बोलते हैं। प्रिया वो है जिसको राहुल ने डांटा था। Priya was the one, Priya वो है हुम राहुल स्कोल्डेड, जिसको राहुल डांटा था। तो ऐसे हम प्रयोग करते हैं कि यह सेंटेंस पास्ट का है, इस वजह से हम प्रयोग किए यहाँ पर वाज, और यहाँ पर सेंटेंस में स्कोल्डेड हो गया है। और ये वन सेंटेंस में काम कर रहा है किसके रूप में, यहाँ पर यह प्रयोग कर रहा है वह वो है। इस प्रकार से वे लोग वो हैं जो बहुत अच्छे क्रिकेट खेलते हैं, वह वो है, ऐसे बोलते हैं। They are the ones who play cricket very well. अब यहाँ पर वन से मेरा आ गया वंस। अब ये वंस हम जैसे ये प्रयोग करते हैं, ये वंस का भी मतलब हो गया कि इस वन का प्लुरल फॉर्म ये वंस होता है, और इससे कोई मतलब है नहीं क्योंकि यहाँ पर ये प्लुरल है, इस वजह से इसे भी करना पड़ा। ये सेंटेंस में बना कैसे, क्या कर रहा है, ये एक pronoun है, तो pronoun है तो गाइस इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के रूप में भी काम कर सकता है, कॉम्प्लीमेंट भी बन सकता है। अब है समवन, और ये समवन का मतलब है कोई, ये भी सेंटेंस में काम करता है pronoun के रूप में, और ये सेंटेंस में काम करता है indefinite pronoun के रूप में। अब ये सेंटेंस में काम करता है सिंगुलर के रूप में, और इसका मीनिंग होता है कोई। इसे समवन का प्रयोग आप पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं। कोई दरवाजे पर खड़ा है, someone is standing at the door, यहाँ पर कोई के लिए अंग्रेजी लिखा गया समवन। कोई हल्ला कर रहा है, someone is making a noise. ये indefinite pronoun क्यों है? क्योंकि चीजें इंडेफिनिट है। अब कोई हल्ला कर रहा है, कौन कर रहा है, I don't know. दरवाजे पर कोई है या कोई खड़ा है, कौन है, I don't know. तो चीजें पता नहीं है। कोई उसे पैसे दिया, अब कौन दिया मुझे नहीं पता, कोई दिया मतलब समवन गेव हिम मनी, वो कोई उसे पैसे दिया। ये सेंटेंस में समवन है, और ये समवन सेंटेंस में या तो सब्जेक्ट बन सकता है या फिर ऑब्जेक्ट बन सकता है। तो मैंने यहाँ पर प्रयोग किया है समवन, या आप चाहें तो ऑब्जेक्ट के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर सेंटेंस में सब्जेक्ट है। इसे मैं किसी को जानता हूँ, I know someone, उसने किसी को पैसे दिया, he gave someone money, तो इसे हम प्रयोग कर सकते हैं।
अब है Ones, और ये Ones का मतलब है वाला या फिर बोल सकते हैं वो। अब इस Ones का हमको प्रयोग अगर सिंगुलर फॉर्म करना हो तो हमारे पास है one, ऐसे हम प्रयोग करेंगे। जैसे मुझे यह वाला चाहिए, I want this one. क्या तुम वो वाला चाहते हो, do you want that one. तो इस one का प्रयोग आप किस तरह से कर रहे हैं, that one आप कभी कर रहे हैं, आप कभी this one कर रहे हैं, ऐसे आप कर रहे हैं। यहाँ पर this one that one का प्रयोग हो रहा है, ऐसे आप इसे करेंगे। इसे आप बोलते हैं ना this car, आप ऐसे बोलते हैं। आप बोलते हैं that car, तो ऐसे बोलते हैं वो कार ये कार। यहाँ पर बोलते हैं ये वाला वो वाला। तो वाला जो प्रयोग होगा वो होगा one के लिए। इससे पहले आप दिस और दैट का प्रयोग करेंगे। दिस मतलब ये वाला, दैट मतलब वो वाला, ऐसे हो जाएगा। अब इसका प्रयोग यहाँ तक ही नहीं, कोई कलर के साथ भी आप करते हैं। जैसे आप बोलते हैं क्या, रेड one, मतलब हो गया इसका कि लाल वाला। रेड का मतलब लाल और one का मतलब वाला, तो रेड one मतलब लाल वाला, रेड one लाल वाला, ग्रीन one या येलो one, पिंक one, इसे आप बोल सकते हैं। तो मैं लाल वाला चाहता हूँ तो I want red one. तो इसे हम प्रयोग करते हैं this one those ones, क्योंकि ये प्लुरल है किसका, one का। These ones, my one मेरा वाला, your one तुम्हारा वाला, our ones हम लोगों वाला, ये येलो one पीला वाला, there ones उन लोगों वाला, his one उसका वाला, हर one उसकी वाली। ETC ऐसे ये प्रयोग हम कर सकते हैं, सेंटेंसेस में बना सकते हैं। अब है Ones, और यहाँ पर लगा हुआ है एपोस्ट्रोफी, एपोस्ट्रोफी के बाद यहाँ पर एस भी लगा हुआ है Ones, और इसका मतलब है अपना। अपना अगर इसका मीनिंग है तो अपना के लिए हमारे पास भी तो वर्ड है माई है हमारे पास, हमारे पास आवर है, हमारे पास हिज है, हमारे पास देयर है। तो ये जिस तरह से काम करता है सेंटेंस में सेम Ones भी करता है। इसे आप देयर का प्रयोग कब करेंगे, जब सब्जेक्ट they रहेगा। हिज का प्रयोग कब करेंगे, जब सब्जेक्ट ही रहेगा। माई का प्रयोग कब करेंगे, जब सब्जेक्ट I रहेगा। और आवर का प्रयोग कब करेंगे, जब सब्जेक्ट we रहेगा। इसी तरीके से Ones का प्रयोग कब करेंगे, जब सब्जेक्ट one रहेगा, और इसका मीनिंग होगा अपना। और ये सेंटेंस में कहलाएगा क्या, पॉजेसिव एडजेक्टिव कहलाएगा। जैसे कि ये सभी पॉजेसिव एडजेक्टिव हैं। सभी को अपने देश की सेवा करनी चाहिए, तो one should serve one's country ऐसे बोलते हैं। हम लोगों को अपने देश की सेवा करनी चाहिए, we should serve our country ऐसे बोलते हैं ना, क्योंकि यहाँ पर सेंटेंस में we subject है तो हमने आवर ले लिया, और सेंटेंस में one है तो हमको लेना पड़ेगा Ones.
सभी को अपने बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। One should respect one's elders. सभी को अपना काम करना चाहिए। One should do one's work. One's work का मतलब हो गया अपना काम। Ones एल्डर मतलब अपने से बड़ों की। Ones कंट्री मतलब अपने देश की। तो इससे प्रयोग करते हैं। अब है Oneself. Oneself का मतलब है खुद या स्वयं। अब इस तरह का मीनिंग तो हमारा my self भी देता है कि मैं खुद, your self भी देता है कि आप बोल सकते हैं क्या कि आप खुद, ऐसे प्रयोग करते हैं। आप बोल सकते हैं हिम सेल्फ, आप बोल सकते हैं। तो जिस तरह से ये काम करता है सेम Oneself भी करता है। और ये सभी क्या है तो रिफ्लेक्सिव pronoun है। अब रिफ्लेक्सिव pronoun है तो मतलब ये भी तो ऑब्जेक्ट के रूप में काम करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा सब्जेक्ट को। इसे बोलते हैं सबको ही अपना काम स्वयं करता है। तो one does one's work oneself, इसे मैं अपना काम खुद करता हूँ। I do my work myself. Same इसी तरीके से हुआ। वो खुद कड़ी मेहनत करते हैं। One, अब यहाँ पर सब खुद कड़ी मेहनत करते हैं। One should work hard oneself. सबको ही खुद यह काम कर सकता है। One can do this work oneself. तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं Oneself का प्रयोग कब करते हैं। अब है एनी वन, इसके साथ भी यहाँ पर वन लगा हुआ है और इसका भी मतलब कोई है। प्रयोग कब करते हैं? इंट्रोगेटिव सेंटेंस में या फिर नेगेटिव सेंटेंस में, मतलब दो सेंटेंस में आप प्रयोग कर सकते हैं। और ये भी indefinite pronoun है और ये भी सिंगुलर है। कोई खाना नहीं खाया, सेंटेंस नेगेटिव है क्योंकि यहाँ पर नहीं लगा हुआ है। Anyone did not eat food, मैं किसी को नहीं जानता हूँ। I don't know anyone. अब ये pronoun है तो सेंटेंस में सब्जेक्ट भी बनेगा और ऑब्जेक्ट भी बनेगा। यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर सब्जेक्ट है। क्या कोई यह पढ़ सकता है? Can anyone read this? तो इसे हम बोल सकते हैं और सेंटेंसेस बना सकते हैं। आगे नो वन और इसका मीनिंग है कोई नहीं। अब नो वन है तो सेंटेंस में काम करेगा नेगेटिव के रूप में। अब ये नेगेटिव सेंटेंस में प्रयोग भी होगा। कोई बाजार नहीं गया, no one went to market. Ravi किसी को पैसे नहीं दे रहा है, Ravi is giving no one money. यहाँ पर पैसे नहीं दे रहा है, नेगेटिव सेंटेंस है। क्या कोई नहीं यह पढ़ सकता है? क्या कोई नहीं यह पढ़ सकता है? Can no one read this? तो यहाँ पर ऐसे ही प्रयोग कर सकते हैं, सेंटेंसेस बना सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.